नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप देख रहे हैं पीम एवीडिया चानल चानल नमबर 9 और हम एक बार फिर से अपने लाइफ फोन इन प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करते हैं मैं हूँ आपके साथ रेणू भट और शिक्षारतिश हम आपको बता दें कि हम किस विशे पर और कौन से टॉपिक पर बात करने वाले हैं हम नवी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए संस्कृत का शीर्षक लेकर आए हैं और शीर्षक है उपसर गहा और आपको विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है हमारे विशे शक्ये आप हैं डॉक्टर वेद प्रकाश मिश्रा असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट अफ एड़केशन लाइगवेज एंसी आटिसे सर बहुत-बहुत स्वागत है आपका धर्नेवाद जी और आप सभी श्रोता और शिक्षारती और व्यूवर्स हमाई साथ जो जुड़े वे हैं आप हमें कोई भी क्वेरी या सवाल आपके मन में आये तो भेज सकते हैं अगर उपसर गे विशे से जुड़ावा कुछ भी सवाल है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारा टेलिफ आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लाश हो रहा है तो यह माधिम है जिनसे आप हमसे जुड़ सकते हैं माई विशेशगे से सीथे अपने सवाल पूछ सकते हैं तो सब तक हमारे विद्यार्थी हमसे जुड़ते हैं हम आपकी तरफ मुखातिम होते हैं और हम आपसे जारना चाहे जो हम व्योहार में भाशा का प्रियोग करते हैं तो उसमें कई शबद होते हैं और उनके अलग-अलग नाम होते हैं जैसे संग्या, सर्वनाम, क्रिया, क्रिया विशेशन, विशेश्य आदी तो जो शब्द बनता है, शब्द की जो निर्मिती होती है, वो धातूं से होती है आप ऐसे समझें, जैसे राव मैटेरियल होता है, तो बिल्डिंग बनाने के लिए हमें integrity, सरिया, cement, सब चाहना होता है वैसे ही, शब्दों की भी एक ऐसी ही दुनिया है, जो धातूं से बनती है और किवल अकेले धातूं से तो बन नहीं सकता, तो मूल धातू शब्द होते हैं फिर उसमें प्रकृति, प्रत्य, प्रत्ययों के बीच में कुछ क्रियाएं, जिसे संधी, आगम, ये सारी चीजे हम समझते हैं ऐसे ही, प्रत्ययों की तरह, आप समझें, प्रत्यय बाद में लगते हैं, उपसर्ग पहले लगते हैं तो भाषा का एक अवयो है जिसे हम उपसर्ग के नाम से जानते हैं इन उपसर्गों की संख्या 22 है और ये उपसर्ग इतने महत्व के हैं कि इनका जब हम प्रियोग करते हैं और जिस धातू के साथ जोड़ देंगे तो ये अर्थ को बदल देते हैं जैसे आप समझें हार शब्द है हार का रथ सबको पता है प्रशिद्ध अर्थ है जो हम गले में धार्ण करते हैं स्वर्ण का हो सकता है या पुष्प माला का हो सकता है तो माला का होगा तो माला का हार होगा पुष्प हार होगा सोने के हार होंगे अलग-अलग तरह के हार हो सकते हैं लेकिन इसी हार शब्द में यदि प्रा जोड दिया जाए तो क्या होगा प्रा हार अब प्रा हार का अर्थ माला नहीं रहता प्रा जोड देने से वो जो हार शब्द है वो मारने अर्थ को कहता है प्रहार अर्थात मारना ऐसे ही 22 जो उपसर्ग हैं उन उपसर्गों को जोड़ देने से शब्द का अर्थ बदल जाता है इन उपसर्गों को हम इस प्रकार समझ सकते हैं ये जो हम देख रहे हैं इस क्रम में प्रा परा अपसम अनु अव निश निर ये संख्या उपसर्गों की है पूरी की पूरी और महरशी पाणिनी ने उपसर्गों को बताने के लिए एक सूत्र ये कहा है उपसर्गाहा क्रिया योगे ये पाणिनी का सूत्र है आचारे पाणिनी कहते हैं कि क्रिया के योग में उपसर्ग संग्या होती है किसकी तो ये जो बाइस इधर हमने देखा प्र, परा, अप, सम ये आदी जो इधर साइड में देख रहे हैं तो जब इनके साथ क्रिया का योग होगा अर्थात क्रिया को कहने वाला कोई शब्द होगा क्रिया को कहने वाले शब्द जो होते हैं उन्हें शब्दों को धातू कहा जाता है जैसे गम धातू है उसका आर्थ होता है गच्छती ठीक है पठ धातू है उसका आर्थ है पठती अब गम धातू से जो रूप बनता है वह है गच्छती गच्छती अर्थात जाता है उसमें हमने आ यह जोड़ दिया तो क्या होगा आ गच्छती आ गच्छती अर्थात आता है पूरा का पूरा अर्थ बदल गया ये किसके प्रभाव से अर्थ बदला उपसर्गों के प्रभाव से और ये उपसर्ग किवल समस्कृत भाषा में नहीं हर भाषा में होते हैं ये सिध्धान्त समस्कृत भाषा का जो पाणिनी का सिध्धान्त है ये सिध्धान्त हर भाषा में लागू होता है हिंदी में देखेंगे और भारतिय समस्त भाषाओं के साथ-साथ विदेशी जो भासाएं हैं उन भार्षाओं में भी उपसरगों का प्रियोग होता है एक उदाहरण हम और देखेंगे जैसे ये इश्लोक है प्रहाराहार संगहार विहार परिहारवत ये पूरी पंक्ती है प्रहाराहार संगहार विहार परिहारवत ये अर्थ है इसकी पहली जो पंक्ति हम देख रहे हैं उपसरगेंड धात्वर्थो बलात अन्यत्र नियते अर्थात उपसरग के द्वारा धात्वर्थो अर्थात धातू का अर्थ बलात अर्थात जवर्जस्ती उपसरग में इतनी शक्ती होती है कि वो धातू के अर्थ को बदल सकता है अन्यत्र नियते अर्थात दूसरे अर्थ में प्रयोग करवा देता है जैसे ये देख रहे हैं हम हार शब्द है हरी धातू से हार शब्द बनता है इस हार का अर्थ माला है लेकिन जब इसमें हमने प्राजोड दिया तो क्या हो गया प्रहार तो हार इसका अर्थ भोजन करना भोजन होता है इसी तरह हार में हमने सम जोड़ा सम उपसर्ग है इस उपसर्ग को हमने जब जोड़ा तो हो गया संहार संहार का अर्थ है नश्ट करना होता है जैसे कहते हैं स्रिष्टी का संहार हो गया हम संहार कर देंगे ऐसे इसी तरह जब हार में वी अर्था भ्रमड करना घूमने अर्थ में हो गया इसी तरह परि उपसर्ग को जब हमने जोड़ दिया तो परिहार प्रिथक करना अलग कर देना और उपहार कुछ हम पारितों शिक्दें किसी को कुछ भेट करते हैं वह भेट अर्थ को तो ये सारा का सारा देखिए शब्द त अर्थ का कारे कौन कर रहा है तो उतर मिलेगा उपसर्ग ये चमतकार उपसर्ग का होता है ये शक्ति उपसर्ग में है जो अर्थ को बदल सकती है है ना ऐसे ही एक और उदाहरण हम देख सकते हैं गम ये धातु है वहां हार हमने जो देखा था वो कृदंत प्रत्य ये हम मूल धातु से देखते हैं गम धातु है गम धातु का अर्थ जाना अर्थ होता है जाने के लिए आचारे पाणिनी ने गमलरी गतव धातु का प्रयोग किया है अब यहां पर आप दूसरे क्रम में देखेंगे उपसर्ग है कौन सा उपसर्ग है निर है ना उपसर्ग में गमधातू का रूप होता है गच्छती ये देखिए तो क्या बना शब्द निर्गच्छती अर्था निकल जाता है और गच्छती का अर्था है जाता है अब आप देखेंगे गच्छती हर जगह आपको कौमन दिखाई पड़ेगा जैसे उप को जोड़ा तो क्या बना उप गच्छती समीप जाता है इसी तरह अनू को जोड़ा हमने तो अनू गच्छती पीछे पीछे जाता है अनू पस्चात अर्थ में प्रयोग होता है इसी तरह उत उपसर्ग को जब हमने जोड़ा तो उद गच्छती उपर जाता है अवगच्छती अवगच्छती अर्थ का जो अभी प्राय है वो पूरा का पूरा बदल जाता है ये पूरी शक्ति जो है उपसरग की है है ना यहाँ जो श्लोक ऊपर देख रहे हैं प्रपरा की गिंती कराई गई है कि ये 22 उपसरग हैं तो केवल संख्या के लिए यहाँ दिखाया गया है या आप ये समझ स कि उपसर्ग कौन है इसके लिए ये उपर श्लोक दिया गया है ठिक इसी तरह हम और उदाहरण देख सकते हैं थोड़ा सा डीप अगर हम जाते हैं और गहराई में देखते हैं ये प्रा आप देख रहे हैं प्रा नाम का एक उपसर्ग है जो पहले हम अभी पढ़ रहे थे ये इसके अर्थ हैं प्रादि कर्मन लिउपर में दिग योग इश्वर्य जन्मसू नर्म प्रेमलोह प्रकर्षे ग्रे अर्थात अग्रे ज्याने प्रसवभूशडे दोशे नियोगे अवसरे सेवा साहस शुद्धिशू उपयोगे प्रकतने अनवधान बहुत्वयो हो माने हिंसा शास्त्र नामनोर वंचनार्थ विपर्ये सन्यासा मृत्योह कालेथ तथा स्यान मंद मुख्ययो हो ये 32 अर्थ यहाँ पर बताए गए हैं जो जिन अर्थों में इस उपसर्ग का प्रेयोग होता है ये अर्थ यहाँ आप देख सकते हैं कि आदी कर्मडी प्रथम कर्म में सुरुवात का कोई कार्य है उसके लिए इसका प्रेयोग होता है ऐसे ही दिग योगे तो ये भिन भिन अर्थ हैं हम इन अर्थों पर अभी नहीं जाएंगे जिन्हें आवश्यक्ता हो क्योंकि ये ज़्यादा डीप हो जाएगा बच्चों के हिसाब से काक्षानों के बच्चों के लिए ये ज़्यादा शुक्ष्म होगा इसलिए हम इस पर ज़्यादा विवे प्रभोती अर्थात उत्पन होना प्रकर्शह ये प्रकर्शह में भी प्रा उप्षर्ग लगा हुआ है अर्थात उत्क्रिष्ट अत्यधिक महत्तो पूरो जो हो इसी तरह प्रयपनह यतन तो सुनते हैं हम यतन कर रहे हैं किसी कारे के लिए प्रयास कर रहे हैं लेकिन प्रा जुड़ जाने से बहुत अधिक प्रयास कर रहे हैं, कुछ प्रकृष्ट प्रयास कर रहे हैं, यह अर्थ आता है, तो इस तरह प्राके हमने जो पीछे 22 अर्थ देखे थे, 22 अर्थ थे, उनको सब को यहां नहीं कह सकते, एक दो द्रिश्टान्त के लिए हम यहां प्रयोग कर रहे हैं, उदाहरण के तोर पे अगर वाक्य में हम प्रयोग करें, तो गंगा, हिमालयात, प्रभवती, अर्थात गंगा, हिमालयात, प्रभवती, अर्थात गंगा, हिमालयात, समुत्पन्न होती है, प्रगट होती है, तो यह उत्पन्न होने अर्थ में प्राका प्रयोग ह हम यहां देख रहे हैं इसी तरह परा उपसर्ग है जिसका प्रयोग देख रहे हैं पराजयते पराजित होता है इसी तरह पराभवती सैनिक है शत्रून पराजयते जो सैनिक है शत्रून को पराजित करता है इसी तरह अप उपसर्ग है इस अप उपसर्ग का हरीधातु से प्र जो चोर है वो धन का अपहरण कर रहा है चुरा रहा है तो अप उपसर्ग है सम उपसर्ग का प्रियोग संसकरोत यत्वा संगच्छते यह संधी हो जाने के कारण यहाँ पर मा उपर बिंदू बन गया है और यहाँ पर अंगा के रूप में बदल गया है अध्यापक चात्रम संसकरोती अर्थात अध्यापक जो है चात्र को संसकारित कर रहा है है ना ऐसे ही अनुगच्छती अनुपसर्ग का प्रियोग पिछे जाता है अनुकरोती अर्थात अनुकरण करता है नकल करना देख करके करना अनुकरोती गुरुम अनुकर गच्छती शिश्य है शिश्य जो है गुरु के पीछे पीछे जा रहा है ठीक है अथवा अनुकरोती का ताथ पर अनुकरण करना भी छात्र अनुकरोती अर्थात छात्र नकल क कर रहा है किसी को देख के लिख रहा है अवतार लेने अर्थ में इसका प्रयोग होता है अवतार लेना तो अवत हातों का प्रयोग किया गया है इस तरह देख करके हम ये पहचानते हैं कि उपसरगों का प्रयोग जिन शब्दों में किया जाता है प्रश्ण इस तरह के बहुत सारे होते हैं बच्चों के लिए कि उपसरग का चैयन कीजिए इस वाकि में उपसर्ग कौन सा है तो उपसर्गों को छाटना या उपसर्गों को देख करके रिक्त स्थानों की पूरती करना हम बाद में वो देख लेंगे यानि कि बच्चों को बताना होता है कि इन शब्दों में उपसर्ग कौन सा है इस तरह के प्रश्ण होते हैं वो हमें ध्यान रख तो उनकी हमें पहचान हो जाएगी यह रटने की जरूरत नहीं है यह पहचानने की जरूरत है जब हम इसको पहचान लेते हैं कि हाँ अव जुडता है तो ऐसा सुनाई पड़ता है तो जो बार बार शब्दों का अभ्यास है वह अभ्यास ही हमें इसमें अत्यंत कुशल बनात आगे हम अगर देखें तो सात्मा उपसर्ग है निर उपसर्ग निर उपसर्ग निर्गच्छती निरा करोती अर्थात निर्गच्छती निकल जाता है प्राचारिया उधारण देखे थे कि प्राचारिया कार्यालयात निर्गच्छती जो प्राचारिया है वो कार्यालय से नि निकल रहे हैं ऐसा तो यह निर्गच्छत निकलने अर्थ में प्रियोग होता है यह निर्ग का अभाव अर्थ में भी प्रियोग होता है जैसे निर्मशकम तो मशका नाम अभाव निर्मशकम जो मशकों का अभाव है मशक माने मच्छर तो अभाव अर्थ में भी प्रियोग ह होता है निश्व उपसरग है जिससे प्रयोग यहां देख रहे हैं निश्कारणम अत्वा निश्रति निश्रति अर्थात निकलना सर्पह बिलात निश्रति जो सर्पह है वो बिल से निकलता है है ना तो अब निश्रत में हमें निश्व उपसरगे दिखाई पड़ रहा है न तो दूस्तियाज्यह यह दुष उपसरग सुनाई पड़ रहा है दुष प्रेव जणम में भी देखें यहां बदल गया है तो सभावध दूस्तियाज्यह भवति जो सभाव होता है किसी वी व्यक्ति का वह अपने आप आ जाता है wasnp कुछ लोगों का होता है, शब्दों का प्रयोग करना, तो वो शब्द बार-बार आते रहते हैं, है ना। तो किसी के सुभाव को बदलना थोड़ा सा कठिन होता है, बदल तो जाते हैं, सुभाव वेवहार परिवर्थन करना चाहें, तो हो जाता है लेकिन दूividades मनें कठिनता से त्याज है सुभाव परीवर्तन काफी कठिनता से होता है यह इस वाक्य का भावार्थ होगा दुरुप्षर्ग है जिसका अर्थ दुरुबध्या और दुरलभः इस अर्थ में प्रियोग यहाँ देख रहे है अयम गूढ विशय दुर बोध्यास्ति दुख के अर्थ में प्रयोग होता है यह दुख में भी यही उपसरग है ठीक है ना दुख में तो दुख अर्था दुर तो दुर बोध्या अर्था दुखेन बोध्यास्ति कठिंता से यहां बोध्या है विशय इसलिए यहां दुर बुद्ध्यका प्रीयोग किया गया है दुरलव अर्था दुखेन तावत लपधुम शक्यते एतदर्थम दुरलव हा, ऐसे ही विवश्भ के साथ विजयते और विहरती यह होगा, टंकल दोशिहां विहरत दिख रहा है, विहरती प्रीयोग होगा, धर्मसदा विजयते, धर् आकंठम अर्थात कंठ परियंत आंग पूरण अर्थ में इसका प्रियोग होता है आजीवनम अर्थात संपूरण जीवन परियंत है ना तो आकंठम जलम पीतम कंठ परियंत हमने जल पिया और इसी तरह आंग का पूरण अर्थ में सरवत्र प्रियोग मिलता है सर हमारे पास इस कायर क्रम में पांच मिनट बचे हैं, यहाँ पर मैं आपसे एक सवाल करना चाहूंगी, जैसे हम उपसर्ग की बात कर रहे हैं, और हम देख रहे हैं कि किस तरह से उसका वाक्य अर्थ बदल जा रहा है, और हम क्या यह कह सकते हैं कि वैसे तो जादा तर हर करने वाला शब्द बन जाएगा, बिलकुल, इस करम में हम आगे अगर देखें, तो नी उपसर्ग है, और नी उपसर्ग का निगदती, निपतती प्रियोग देख रहे हैं, गदती का अर्थ बोलना है, और निगदती अर्था भी बोलना ही होता है, लेकिन उसमें कुछ वि अधिराजते, अधिशेते, इन उपसर्गों के प्रियोग के कारण विद्वान सर्वत्र अधिराजते, अर्था विद्वान जो है सर्वत्र भाशित होता है, सर्वत्र क्या होता है, प्रभाव शील होता है, अपने प्रभाव के बल पर, अपने ज्ञान के बल पर वह सम्मा को प्राप्त करता है ऐसे ही अति उपसर्ग है जो अत्यधिक अर्थ को कहता है अतिवादह अथवा अत्याचारह यहां पे विफिरीत अर्थ को कह रहा है अतिवादो नकर्तब्यह अर्था तो वाद है करना चाहिए लोगों से परामर्ष करना चाहिए किसी वी सह पे चर्चा क लेकिन अतिवाद नहीं करना चाहिए अतिवाद करने के बाद जगड़ा हो जाता है इसलिए अतिवाद से बचना चाहिए वाद करना चाहिए ठीक है वाद विवाद तक परियाब थे लेकिन अतिवाद करना जगड़े का कारण हो जाता है तो अतिवाद से बचना चाहिए ऐस सु उपसर्ग है अच्छे अर्थ में प्रेयो होता है सु पुत्रह अर्थात अच्छा पुत्र है शोभना पुत्रह सु सोभते सुन्दर शोभित होता है तो उद्याने पुष्पाणी शुषोभनते उद्यान में पुष्प जो है शुषोभित हो रहे हैं उद्डयते तो यहाँ पक्षिणह आकासे एब डयन्ते, जो पक्षी हैं आकास में उपर उड़ रहे हैं, तो यहाँ पे उपर यर्थ में प्रीयोग हुआ है, इसी तरह अभी उपसरग है, अभी उपसर्ग, अभी गच्छती, अभ्यागतह, तो अभ्यागतह का रथ अतिथी भी होता है जिस प्रकार से अभ्यागतह रथात अतिथी ही सरवई ही सदा पूजनिय अतिथी जो है सरवत्र सब के द्वारा पूजनिय होता है ऐसा यहाँ प्रयोग हो रहा है प्रति उपसर्ग है प्रत्यूपकार है प्रत्यूपकार है विफरीत के लिए व्यक्त करता है कह सकते हैं जैसे उपकार है और उपकार के लिए जो हम किया जाए वो प्रत्यूपकार के बदले किया गया इसलिए वहाँ प्रत्यूपकार होता है इसलिए तरह अवदत और प्रत परिवर्टनम इस रूप में यहां प्रयोग किया गया है दुष्टम परिट्यामी अर्था दुष्ट को हम त्याग दे रहे हैं तो परिवर्पसर्ग जो है परिता अर्थ को भी कहता है मने पूर्ण रूपेण ऐसा कह सकते हैं ऐसे ही उप उपसर्ग है उप गच्छती उप पर समीप अर्थ को कहता है उपकृष्णम इत्यादि में उसे हम देख सकते हैं शिष्च्रह अध्ययनार्थम गूरूम उपगाज्छती समीप जाता है और अपी उपसर्ग जो है पिधान अर्थ और पिधान अर्थ हैं पे प्रयोग किया गया है अप ही अब ये भी है जो भी अर्थ में प्रयोग किया जाता है ऐसे हम ये चीज समझ ले Baby मैं आपको रोक रही हूँ मास्की जिगह क्योंकि समय हमें बिल्कुल जासत नहीं दे रहे हैं कि हम इस चर्चा को आगे बढ़ाएं बिल्कुल इस उदाहरण को हम देख करके और फिर इसे पूरा करते हैं बिल्कुल तो ये उप उपसरग के साथ जो धातू का प्रयोग है उप गच्छते उप गमिश्यते उप गच्छत उप गच्छत और उप गच्छत ये पांच लकार से याशुशोभंति ये रिक तस्थानों की पूरती के लिए चात्रों की क्रियाएं होंगी इसी तरह इसमें भी धातूं को पहचानना और उपसर को पहचानना और फिर क्रिया रूप को पहचानना क्रियाओं के लिए प्रयोग कर सकते हैं अभ्यास के लिए ये गतिविधि तरह से शब्द से उपसर्ग हटाया जा सकता है और लगाया जा सकता है और हम बात कर रहे थे नवीक अक्षा की संस्कृत के विद्यार्थियों के लिए शीर शक्रहा उपसर गहाँ अब यह थोड़ी से समय के लिए रुक रहे हैं और एक और ज्ञानवर्धक कारिकर्म के साथ हम फिर से हाजिर होंगे पीम ए वीदिया चानल्स पर आप नहीं मजी बने रहे हमारे साथ धन्यवाद